Hey friends, welcome to Angreji Guruji. मैं नीरज सिंह राजपूत आप सभी का स्वागत करता हूँ। वेल, आज मैं यहाँ पे आपके समक्ष उपस्थित हुआ हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके। जैसा कि आप सभी को पता है कि इंडिया की मोस्ट ऑफ द पॉपुलेशन अभी भी गांव में रहते हैं। तो गांव में रहने वाले जो भी लोग हैं, there are many provinces in India, बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे स्टेट्स हैं। तो आपको बताऊं कि अलग-अलग भाषाएं हैं, लेकिन जो जनरल भाषा है English है, जो कि आज आप देखोगे हर सिलेबस में, हर कॉलेजेस में, हर इंटरव्यू में वही यूज़ होता है। मैं यह नहीं कहता कि अपने मातृभाषा से प्यार मत करो, बट English आज हमारे लाइफ का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बन चुका है, राइट। तो English स्पीकिंग पे काम करेंगे, बट उससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपका personalitydevelopment. आपका personality किस तरी-, तरीके का है, इससे बहुत हद तक आ, आ, आप किस तरीके के इंडिविजुअल है वह दिखाता है दोस्तों। तो यह जो क्लास मैं आपके समक्ष लेके आया हूँ, यह आपके पर्सनल, personality को डेवलप करने के लिए। बहुत सारे, मैं भी गांव से हूँ, मैं भी जब गांव से शहर की तरफ आया तो पढ़ने के लिए मुझे बहुत परेशानी हुई। गांव, गांव वाला एक्सेंट था, आ, रहने सहने का ढंग भी ऑलमोस्ट गांव से ही था, गांव जैसा ही था। तो परेशानी बहुत होती थी। किसान फैमिली से बिलोंग करता था, तो लोग मुझे, आ, कुछ नीचे, नीचे भरी नज़रों से भी देखते थे। तो बहुत बड़ा और काफ़ी स्ट्रगल वाला, वाला सफ़र रहा उससे ऊपर उठने का। तो यह कोर्स मैं इसलिए आपको यह कराना चाहता हूँ कि आप अभी भी, आज सबके पास एक्सेस है मोबाइल का, गांव में भी इंटरनेट का, तो आप सब देख पाएंगे। आप इसे सीखिए और कभी आगे निकलने का, आगे बढ़ने का, बड़े शहर में जाने का, बड़े कॉलेजेस में जाने का मौका मिले तो उससे ये, ये आपके लाइफ में एक रोड़ा ना बने, राइट। तो चलिए बढ़ते हैं, आज का सफ़र शुरू करते हैं। बहुत ही, मैं तो अभी कहूँगा जो बच्चा बीच में छोड़ के जाना चाह रहा है वह ना देखे, क्योंकि उससे आपको कोई हेल्प नहीं मिलेगा। ये कंप्लीट कोर्स है, यह आपको बहुत हेल्प करेगा। सो चिपके रहिएगा, पूरा देखिएगा दोस्तों। और एक एक्सपीरियंस है गांव से लेके शहर तक का, शहर से लेके फॉरेन तक का सारा सफ़र मैं इसमें सहेज के दे रहा हूँ आपको, राइट। Um, मैं आपको बताता रहूँगा, when I, I visited many countries, तो वहाँ like how I tackled all the languages. वहाँ पे सिर्फ English था, मेरा personality ऐसा था कि मैंने उस सारे सिचुएशन को हैंडल कर पाया मैं, राइट। तो चलिए आज का सफ़र शुरू करते हैं दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। चिपक के बैठिए, कमर की पेटी बांध लीजिए, राइट। चलिए सबसे पहले personalitydevelopment होता क्या है हम इसको समझ लेते हैं दोस्तों। Personalitydevelopment होता क्या है? हाँ, ये हम जनरली अपने मेंटोर से, इंटरव्यू में, अपने टीचर से जनरली हम सुनते रहते हैं, राइट। और अब बहुत सारे आप देखोगे बुक्स भी इस पे पब्लिश होते हैं, बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स इसके कोर्सेज भी कराते हैं। क्यों कराते हैं? क्योंकि इसका इम्पोर्टेंस है, राइट। आज के डेली लाइफ में आपका personality अगर डेवलप नहीं है तो आप एक अच्छे और एक इम्पैक्टफुल इंसान नहीं दिखेंगे। जैसे कि आपके बोलने का तरीका, आपका body language, आपके कपड़े पहनने का तरीका, राइट, आपके चलने ढलने का तरीका, आपका लोगों के साथ इंटरेक्ट करने का तरीका, अगर यह बेहतर नहीं है तो लोग आपको एक अच्छे नज़र से नहीं देखेंगे दोस्तों। तो मैंने इसको अलग-अलग भागों में जो डिवाइड कर दिया है, इसको देखते हुए आप समझिए प्यारे दोस्तों। पहले सबसे पहला कहता है बी कॉन्फिडेंट। एक बहुत बड़ी कहावत है English में, being confident is the first secret to success. अगर आप confident, confident हैं तो यह आपके कामयाबी की पहली सीढ़ी है। विदाउट कॉन्फिडेंट हुए ना तो आप English बोल पाएंगे, ना आप प्रॉपरली किसी से इंटरेक्ट कर पाएंगे, आपका body language काफ़ी डल रहेगा। तो कॉन्फिडेंट बनिए। Confidence is something that can, uh, scale up your attitude, scale up your, um, personality. तो कॉन्फिडेंट रहना बहुत ज़रूरी है लाइफ में प्यारे दोस्तों, राइट। मैं हूँ यहाँ पे हेल्प करने के लिए। कोई डाउट हो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं I'll, I'll be more than happy to assist, uh, to assist you, right? So here we go. अब कॉन्फिडेंट रहना बहुत अच्छी बात है, बट कॉन्फिडेंट कैसे रहें उसके लिए आपके लिए मैंने कुछ पॉइंट्स बनाए हैं, वह देखिए और समझिए उसको, और साथ में मैं समझाता हुआ चल, चल रहा हूँ तो उससे लेसन लेते चलिए, ठीक है। तो अपने आप में बहुत हद तक कॉन्फिडेंट रहिए, और यह एक की है, कॉन्फिडेंट रहना एक की है। कुछ भी आप करते हैं, कुछ भी इंपॉर्टेंट आप करते हैं, तो personalitydevelopment का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है बीइंग कॉन्फिडेंट। कॉन्फिडेंट रहना पड़ेगा आपको। confidence से आपका सारे लाइफ का, सारे लाइफ का जो रास्ता है वह खुलता है, अगर आप कॉन्फिडेंट हैं तो। कॉन्फिडेंट नहीं रहेंगे, आप कहीं इंटरव्यू में जाइए, झुक के बात करेंगे, आपका, आ, टोन जो रहेगा काफ़ी डाउन रहेगा, आंखें झुकी रहेंगी, तो लोग क्या कहेंगे, this guy is not confident enough for my company. वो आपको इंटरव्यू में नहीं बैठने देंगे दोस्तों। चाहे वो आपके जॉब के लिए इंटरव्यू है, चाहे आपको किसी कॉलेज में दाखिला के लिए इंटरव्यू है, you will face difficulties, right. अब देखिए, अपने कैपेबिलिटीज़ पे कभी भी डाउट मत करिए, संदेह मत करिए, क्योंकि आपके अंदर वह है जो किसी और में नहीं होगा। मैं इसके लिए एक बहुत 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 एक अच्छी कहावत बताऊंगा आपको, ठीक है। तो ऐसा क्या है कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिस पे अगर आप काम करेंगे तो क्या हो जाएगा, आप काफ़ी कैपेबल हो जाएंगे। बस मेन क्या है, कुछ चीज़ों पे काम करिए, एफर्ट लगाइए, जो मैं सिखाऊंगा, इससे आप, अ, डर से दूर निकल जाएंगे, कॉन्फिडेंट हो जाएंगे। डर लगता है किसी के सामने जाके बोलने में, किसी के सामने खड़े होने में, काफ़ी ऊंचे ओहदे का इंसान है तो वहाँ पे आप वर्ड से माउथ नहीं निकलता, माउथ से वर्ड नहीं निकलता। तो ये क्या जनरल इशूज़ है, मेरे साथ भी हुआ है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो काफ़ी ऊपर चले गए हैं बट उनके साथ भी स्टार्टिंग में हुआ होगा। तो this is not a big deal. अगर आप अभी से स्टार्ट कर रहे हैं तो मुझे लगता है कि आज से शुरू कर दीजिए, राइट। एक बहुत अच्छी बात कहूँगा आपको, nobody lacks the strength, they lack the will. Nobody lacks the strength, they lack the will. हाँ, किसी के अंदर भी ताकत की कमी नहीं होती। अगर उनके अंदर कुछ, कोई किसी चीज़ की कमी है तो वो है इच्छा शक्ति की। अगर आपने ठान लिया तो आप कर लोगे, right? Yes, you can do it. तो ठानिए कि मुझे करना है तो करना है। देखो, सक्सेस स्टोरीज पढ़ा करो, अपने आप को ऐसे लोगों के बीच में रखो जो काफ़ी आपको मोटिवेट करें, इनकरेज करें। जो डीमोटिवेट करें, जो नेगेटिव बात करें, उनसे दूर रहो, नहीं तो आप भी उनके जैसे हो जाओगे। तो ऐसे लोगों के साथ रहोगे तो वो आपके confidence को काफ़ी बूस्टअप करता है, राइट, और आपको एक पर्स-, चार्मिंग personality बनने में काफ़ी हेल्प करेगा, राइट। ये मैंने आपके हेल्प के लिए लिखा है जिससे कि आप देख के और भी समझ सको। बाकी मैं समझा रहा हूँ आपको तो समझते रहिए, राइट। सो अपने आप को कोशिश करिए, कॉन्फिडेंट लोग जो ऐसे, ऐसे लोग हैं जिससे कि आप सु-, सीख सकते हैं, राइट। एक हिंदी में बहुत अच्छी कहावत है कि मूर्ख दोस्त से पढ़ा लिखा दुश्मन अच्छा, कहते हैं ना। तो इसलिए कहते हैं कि उससे आप, ऐसा नहीं है कि मतलब उसका कोई बेनिफिट है, बट इसलिए कहते हैं कि उससे आप ऊपर उठोगे, आप, आपका जो सेल्फ कॉन्फिडेंट है, आपका जो personality है वो काफ़ी स्केल अप होगा, ऊपर जाएगा, समझ रहे हैं। तो इसलिए, इसलिए क्या है कि और सक्सेस स्टोरीज ज़रूर पढ़िए। बहुत सारे ऐसे आपके, अ, अ, मेंटोर्स होंगे जिससे, जिसको आप एडोर करते होंगे, जैसे कि आप, अ, स्टीव जॉब्स को पढ़ लीजिए, आप, अ, ए पी जे अब्दुल कलाम को पढ़ सकते हैं। There are so many people जिसकी जीवनी पढ़ सकते हैं आप, उनकी, अ, कैसे वो जीरो से वो कैसे एक हीरो बन गए, उनके बारे में पढ़िए। इससे आपको काफ़ी हद तक मोटिवेशन मिलेगा और आप कॉन्फिडेंट वहाँ से होते चले जाएंगे। आई होप ये समझ आ रहा है आपको। Very nice, okay. अब आगे देख लीजिए क्या कह रहा है। सक्सेस स्टोरीज के बारे में मैंने आपको बता दिया कि सक्सेस स्टोरीज पढ़ना बहुत ज़रूरी है, राइट। अगर आप कुछ ऐसा कर रहे हैं तो उसमें आप भरोसा रखें और उसमें अपना पूरा हार्डवर्क दीजिए। मैं कह रहा हूं कि कोई भी इंसान अगर अंग्रेजी बोलने की बात हो या अगर गणित ही आप सॉल्व करते हैं, if you solve mathematics, were you very intelligent from the very first day? No, you worked on it. आपने दिन रात करके मेहनत किया, you learn the formulas, right? You learn the formulae and then you became capable of solving any questions. तो टाइम लगता है, टाइम लगता है, टाइम लीजिए, मेहनत करिए, ठीक है। तो हर चीज़, हर चीज़ में टाइम लगता है, लेकिन उस पर आपको भरोसा होना ज़रूरी है। हैव फेथ, अपने अंदर जस्ट ये बोलते रहिए, all is well, all is well. Movie देखा है ना वो, I can do it, I can do it, I can do it. अपने सबकॉन्शियस माइंड को, आपका जो कॉन्शियस माइंड होता है जो आप जनरल सोचते हैं, एक होता है सबकॉन्शियस माइंड, उसको जो आप बोलोगे वह जरूर करके देता है। तो उसको आप दिमाग में ये फील अप करो कि मैं कर सकता हूँ, तो कर सकता हूँ तो जरूर कर लोगे आप। बिलीव मी, बिलीव मी, जैसे start doing it guys. Yes, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब क्या होता है ऐसा, मतलब बहुत ज़्यादा क्या इन, ए, अपीलिंग क्या होगा, जब आप, आपके अंदर जब confidence हो जाता है बहुत अच्छा, तब आपका क्या हो जाएगा, आपका personality अपने आप डेवलप हो जाता है और वो काफ़ी अपीलिंग होता है, सामने वाले इंसान पे काफ़ी इंपैक्ट डालता है। तो जो भी मैंने टिप्स अभी तक बताए हैं उस पर अगर आप काम करते हैं तो वह आपके personality के लिए काफ़ी अपीलिंग हो जाएगा। उसके लिए आपको काम करना पड़ेगा, नो डाउट आपको मेहनत करना पड़ेगा। You will have to work on it, right? You will have to, uh, improve your communication, you, you will have to improve your, uh, dressing sense, you will have to improve the way you interact with the people. We, you, uh, you will have to just learn so many new things. I'm just teaching you, just go through it and do it. It will definitely help you guys, definitely, right? अब आगे बढ़ते हैं, अगला पड़ाव आता है बी योरसेल्फ। आप, आप हैं, किसी को कॉपी ना करें प्लीज। आप यह सोचेंगे कि मैं एपीजे अब्दुल कलाम बन जाऊंगा, नहीं, संभव नहीं है। हो सकता है कि आप एपीजे अब्दुल कलाम से बहुत ऊपर चले जाएं, हो सकता है कि आप एपीजे, एपीजे अब्दुल कलाम के चरणों में ना भी, भी ना हो। भैया आपकी अपनी personality है, आप यूनिक हैं। जस्ट थिंक कि मैं यूनिक हूं, मेरे जैसा कोई नहीं है। बस उसको क्या करने की जरूरत है, शार्प करने की जरूरत है। कोई भी हीरा जहाँ, पता है आपको, जब कोई डायमंड मिलता है कोयले के खान से, खदान से, तो उसका शेप कैसा होता है, इतना ऑकवर्ड सा होता है, आपको देख के मतलब आपको मन करेगा फेंक दूं, बट उसकी कीमत आपको नहीं पता। उस तरीके से आपकी कीमत आपको पता नहीं है। अपने आप को समझो, अपने आप को फेस करो। जिस तरीके से हीरे, हीरे को तराश के इतना बहुमूल्य बना देते हैं, उसी तरीके से आप अपने आप को पॉलिश करके, मेहनत करके अपने ऊपर आप बहुत बढ़िया और बहुत अच्छा कर सकते हो, राइट? एक्सक्यूज मी, ठीक है। सो स्टीव जॉब्स के बारे में आपने सुना होगा। स्टीव जॉब्स हैं हमारे, अ, माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक, you know who is Steve, sorry, Bill Gates. Bill Gates is the owner of, the founder of Microsoft. He used to be one of the uh, richest person in the universe. I mean the entire world. सारे कंट्रीज में उनके जैसा रिचेस्ट पर्सन कोई नहीं था। लगभग दस साल तक वो रिचेस्ट थे। वो पता है क्या कहते हैं? Never compare yourself with any other in this world. If you do so you insult yourself. किसी से भी अपने आप को कंपेयर मत करो। अगर आप ऐसा करते हो तो आप अपनी इंसल्ट करते हो, राइट? अब आप अपने आप को लज्जित करते हो, शर्मिंदगी महसूस कराते हो। क्यों? क्योंकि आप यूनिक हो, आप उनसे अच्छे बन सकते हो। आपकी पहचान आपसे है, आप मेहनत करके उसको तराशोगे और बनाओगे। ध्यान रखिए। पढ़ते हैं आगे इस पड़ाव में, क्योंकि आप ओरिजिनल जो हो वह बनावटी कभी भी किसी को पसंद नहीं आओगे। अपने ओरिजिनल फॉर्म को तराशो, just polish your original form, right? Your uniqueness will start blooming up, right? You will just come out as flower, right? You will just shine as diamond. Just believe me and start working on you, right? अब ये कह रहा है, देखिए ये आप पढ़ेंगे तो आपको और भी एक नया नया टिप्स मिल जाएगा। आप किसी लोगों से इंस्पिरेशन ले सकते हैं, ठीक है, बट फिर भी आपको अपने फॉर्म में ही रहना है। आप इंस्पिरेशन ले लीजिए एपीजे अब्दुल कलाम जी से, right? There are so many people. Vivekananda से आप ले सकते हैं inspiration, but don't try to be him. If you try to be him, you are losing your brightness. Nobody will recognize you well, क्योंकि आप उनके शैडो में आ गए, आप उनकी कॉपी हो गए। आप आप हो भाई, आप अपने आप को इंप्रूव करते रहिए। You will definitely come out as one of the greatest people in this world. अगर नहीं भी आओगे तो अब आपके अंदर आपको खुद से सेटिस्फैक्शन मिलेगी। बात समझ में आ रही है? So never try to copy others, ठीक है। हम सब अलग हैं दोस्तों, हम सब अलग हैं, सबके अलग अलग स्किल्स हैं, किसी में कुछ कमियां भी हैं, ठीक है। तो उन कमियों को हम बाहर कैसे निकल सकते हैं? तो अगर आप किसी को कॉपी करेंगे तो वो आपके लिए आपको पीछे धकेलेगा, आगे लेके नहीं जाएगा। इंस्पिरेशन लीजिए, उनसे सीखिए और आगे बढ़ते रहिए। यह ध्यान रखिए, यह ध्यान रखेंगे तो बहुत हद तक आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। अब बहुत अगर आप कोशिश करते हैं, बहुत हार्ड कोशिश करते हैं किसी ग्रुप में मैं शामिल हो जाऊं, ठीक है, तो उससे क्या होगा, आपकी जो ऑथेंटिसिटी है, आपकी जो ओरिजिनलिटी है, जो आप ओरिजिनल यू है, वो निखर के सामने नहीं आएगा।
उससे, उससे बहुत परेशानी आपको होगी। सो, किसी ग्रुप में ज़बरदस्ती अपने आप को ठूंसने के बजाय बेहतर है कि अपने आप को मजबूत करें, अपने आप को ऐसा, ऐसे तराश दें कि आपको कहीं जाने की ज़रूरत ना पड़े। आपकी पहचान खुद में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करे, राइट। अब क्या करता है कि लोग अ-, अपने आप को मोल्ड करने की कोशिश करते हैं। मोल्ड मतलब जिस तरीके से लोहे को गर्म करके हम, अ, तलवार बना देते हैं, हम बहुत सारी चीज़ें बनाते हैं, वो मोल्ड करना होता है। तो आप अपने आप को क्या करते हैं, किसी को कॉपी करना शुरू कर देते हैं, अपने आप को मोल्ड करने की कोशिश करते हैं। That is really really bad. You are the best version of yourself. So you are you, just try to be you दोस्तों। सिर्फ आप हैं और आप अपने आप को सहेज के रखिए, मेहनत करिए अपने आप को और सबसे ऊपर स्केल अप कर दीजिए, ठीक है। क्योंकि देखो बहुत सारे लोग आपको पुश करेंगे, आ, नीचा दिखाने की कोशिश करेंगे। एक हिंदी में बहुत अच्छी कहावत है, जो मज़ा बदलने में है ना वह बदला लेने में नहीं है। जो मज़ा बदलने में है वह बदला लेने में नहीं है। तो अपने आप को बदल के इतना ऊपर ले जाओ कि जो आपका हेटर्स है, जो आपका कॉम्पिटिटर्स है, आपको छू भी ना सके। बदला लेने से क्या होगा, आप इंजर्ड होगे, वो इंजर्ड होगा। This is not the way. The best way of revenge is to change yourself so that your competitors or your haters will not be able to even touch you. बात गांठ बांध के रख लीजिए दोस्तों, यह, यह बहुत ज़रूरी है कि आप जो है अपने आप को बहुत मतलब इतना ऊपर लेके चले जाएं कि आपको कोई छू ना सके। आप कहते हैं चेक योर अटायर, अपने ड्रेस को चेंज करिए, अपने ड्रेस को चेक करिए। ड्रेस बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, क्योंकि कभी डेट पे जाओगे, देखिए कितने स्मार्ट लग रहे हैं, ठीक है। तो बहुत सारे बोलते हैं कि सर अंदर से हम ठीक हैं, कोई दिक्कत नहीं है, पढ़ने में अच्छे हैं, ड्रेस लेके क्या होगा। When you go for any interview, the interviewer generally looks after your dressing sense as well. Internal आप अच्छे हैं, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, बट एक्सटर्नल सेल्फ, सेल्फ भी आपको बहुत हद तक इम्प्रूव करना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि वह आपका रियल personality शो करता है। अभी लोगों ने इंटरनल नहीं देखा आपको, आपका जो लुक है वो पहला इंप्रेशन देता है। तो वेयर अ गुड ड्रेस, ठीक है। गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड कैसे, ऐसे तो नहीं बनता ना, कुछ भी पहन के चले जाओ। एक dressing sense बढ़िया होना चाहिए ना। इंटरव्यू की बात करें, जन-, डे-, डेली लाइफ में बात करें, लोगों पे इंप्रेशन तभी अच्छा आता है जब आप एक अच्छा dressing sense, आ, रखते हो, पहनते हो, है ना दोस्तों। कितनी महत्वपूर्ण बात बताई मैंने, है ना। तो आप इसको गर्लफ्रेंड पे ही लेके मत चले जाइएगा, <laughs> राइट। ये डेली लाइफ पे भी आपके लिए बहुत ज़्यादा मतलब कोरिलेट करता है।
ठीक है, तो यही बात मैंने यही कहा कि सिर्फ एक्सटर्नल सेल्फ, इंटरनल सेल्फ ही सही नहीं है, आपको इंटरनल सेल्फ पे भी काम करना पड़ेगा। अब अगर आप अच्छा दिखेंगे तो आपका confidence अपने आप बूस्टअप होता है, और वो बूस्टअप होगा तो आपकी personality अपने आप डेवलप्ड दिखेगा, खुद ब खुद डेवलप्ड दिखेगा। तो just work upon these, these, uh, key notes, right? So just try to, uh, be good dressed up guy, ठीक है। उससे एक डिसेंट मैनर्स होता है। Um, और अपने आप को ड्रेसअप कैसे करना होता है, कैसे करिए, अपने सराउंडिंग्स को ध्यान में रखते हुए, है ना। जैसा मतलब कोशिश करिए कि जिस तरीके का माहौल है उस तरीके से अपने आप को ढालने की कोशिश करिए। यह आपके पर्सनल, personality में चार चांद लगाता है, समझ गए? जरूर करिए, यह बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। देखो, अब आपको ये भी पता है कि बहुत सारा तड़क भड़क वाला कपड़ा पहन लिया, कुछ टैटू करवा लिया, यहाँ पियर्सिंग कर लिया, तो इससे भी आपके, अम, personality पे थोड़ा सा वो आप ज़्यादा फॉर्मल नहीं दिखेंगे, ठीक है, प्रोफेशनल नहीं दिखेंगे, तो, अ, अनप्रोफेशनल उस सेंस में दिखेंगे आप। आयरन क्लॉथ ज़रूर पहनना चाहिए जिससे कि आप प्रेजेंटेबल लगें, ठीक है, ये ध्यान रखिए। ओके, body language पे काम करना बहुत ज़रूरी है। अगर body language आपका सही नहीं है तो एक, एक बैड इंप्रेशन दे रहे हैं अपने सामने वाले पे। Body language जो होता है बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपके personality को दिखाने के लिए, आपका वर्बल कम्युनिकेशन स्किल्स दिखाने के लिए। जैसे कि आप किसी के सामने बोलोगे, किसी के सामने आप चलोगे, ठीक है, तो वो कहीं ना कहीं क्या होता है, वो आपका रियल, अ, सेल्फ रिप्रेजेंट करता है, रिप्रेजेंट करता है। तो कोशिश करेंगे कि आपका जो body language हो बहुत बढ़िया हो, अ, होना चाहिए, क्योंकि यह आपके बारे में बहुत हद तक बताता है, ठीक है। और पीपल को आपके बारे में एग्जैक्ट धारणा करने में, सोचने में कि कैसा इंसान है, यह मदद करता है। तो अपना body language बहुत बढ़िया रखिए। अब body language से क्या तात्पर्य है, जैसे आप वॉक करते हैं, जैसे आप खड़े होते हैं, अब बहुत लोग दीवार से ऐसे खड़े हो गए, ऐसे खड़े हो गए, डल हैं ऐसे, नहीं, पोस्चर ज़्यादा ऐसे सीना नहीं होना चाहिए, पोस्चर आपका नॉर्मल होना चाहिए, पोस्चर स्ट्रेट होना चाहिए, शोल्डर्स अपवर्ड डायरेक्शन में होना चाहिए, राइट। और इस तरीके से आपने खड़े होना है, चलना आपने ज़्यादा लहरा के नहीं है, प्रॉपर स्ट्रेट वे में चलना है, ठीक है। तो इस तरीके से थोड़ा सा काम कर सकते हैं, तो ये बहुत हद तक इम्पैक्ट डालता है जिस तरीके से आप बोलते हो। तो अब बोलना कैसे इंप्रूव करें, spokenenglish सही करिए, प्रोनाउंसिएशन बढ़िया करिए, जो बोलिए शुद्ध बोलिए, तरीके से बोलिए, ज़्यादा एक्स्ट्रा मत बोलिए, खाइए तरीके से खाइए, मुंह बंद करके खाइए। तो ये हद, बहुत हद तक आपके personality को जनरली क्या करता है, शोकेस। अगर ये सब आपने सुधार लिया तो आपके personality में चार चांद लग जाएगा। It will bring wonders in your personality, believe me. और हमेशा अपराइट डायरेक्शन में वॉक करिए, ठीक है, और पोस्चर स्ट्रेट होना चाहिए, शोल्डर एकदम ऊपर होना चाहिए, ठीक है, इस तरीके से यह बहुत हद तक आपके, अम, personality को डेवलप करेगा। अपराइट पोजीशन में तो आपने करना ही है वो, तो ये तो काम करेगा ही करेगा। हमेशा ऐसा नहीं कि एकदम टाइट होके बैठ जाइए, रिलैक्स पोज में बैठिए, पोस्चर स्ट्रेट होना चाहिए। और जब भी आप किसी से बात करें तो आई कांटेक्ट होना चाहिए। बहुत लोग क्या होता है कि आप ऐसे देखने लग जाते हैं, अब सामने वाला लगता है कि लाइन मार रहा है, है ना, तो हो सकता है कि आप गाली खा लो, थप्पड़ खा लो, तो थोड़ा सा या उनके मन में कुछ ऐसी धारणा आ जाए कि इंसान तो गलत है, इसके साथ बात करना सही नहीं है, है ना। तो इस पर ज़रूर काम करिए। तो पोस्चर स्ट्रेट होना चाहिए था, आई कांटेक्ट जरूर होना चाहिए था बा, बात करते हुए, या ध्यान रखिए। अब होता है बी कर्टियस, बी कर्टियस, ओके। तो इसके लिए क्या होता है, बी कर्टियस का मतलब होता है पोलाइटनेस, विनम्रता। आप लोगों के लिए मतलब किस तरीके से हेल्प करते हैं कि हेल्पिंग हैंड बनिए। कभी डेट पे जाते हैं तो कुर्सी पहले बोलिए कि मैडम आप बैठिए, मदर फादर के सामने आप पहले मत बैठिए, उनको बैठने दीजिए। बुजुर्गों की ज़रूर मदद करिए। कोई पर्सन अगर नीड में है तो काफ़ी हम्बल तरीके से उनकी मदद करिए, है ना। तो यह क्या होता है, आप कभी भी ओल्ड फैशन नहीं होगा। आप जन्म जन्मांतर से सुनते होगे पुराने ज़माने से कि किस तरीके से अपने बड़ों की हम इज्जत करते हैं, गुरु की कितनी इज्जत करते हैं, राइट। तो यह ध्यान रखिए, be courteous, this is this is much important. हमेशा हम्बल रहिए, हमेशा स्माइल करिए, जिससे कि सामने वाले पे आपका एक अच्छा इंपैक्ट जाए। कभी शर्माइए मत किसी को मदद करने से, या अपने दोस्त हो, कोई नीडी हो, कोई पड़ोसी हो, किसी को भी आप मदद करेंगे तो इसमें आपकी personality, उनके मन में अवधारणा जो आएगी वो काफ़ी हद तक पॉजिटिव आएगी। और मदद करने से क्या होता है, उनका आशीर्वाद भी तो लगेगा, दुआएं भी तो लगेंगी। तो ज़रूर ज़रूर इस पे, इससे पीछे कभी मत हटिएगा दोस्तों। यह बहुत हद तक, जैसे रैंडम एक्ट्स कभी कर लिया आपने, अब कभी मान लो किसी का मदद कर दिया, तो ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपका ही दिन बनेगा, उनका ही दिन बनेगा, आपका दिन भी अच्छा जाएगा, क्योंकि आपके मन में ये पॉजिटिविटी रहेगी कि मैंने किसी की मदद की। बात समझ में आई? हमेशा डाउन टू अर्थ अर्थ रहिए, हमेशा ज़मीन से जुड़े रहिए। जिस तरीके से आप बड़ों के साथ इज्जत से बात करते हैं, उस तरीके से छोटों के साथ भी बात करिए, तभी एक एक प्रॉपर इंपैक्ट आएगा कि यह इंसान सबके साथ न्यूट्रल है, है ना। क्योंकि बच्चों के साथ भी इज्जत से पेश आना बहुत ज़रूरी है। So be courteous, remember that. चलिए अगले पड़ाव की तरफ चलते हैं। अच्छा, तो इससे भी आपके क्या होगा, personality काफ़ी हद तक बूस्टअप होता है, आपका confidence बूस्टअप होता है। अब बात आती है बी अ लिटिल फन, मतलब अब थोड़ा सा, अब बहुत सारे लोग बिल्कुल न्यूट्रल हो जाते हैं, ओहो हम्म, एनीवे, तो लोगों से फ्रेंडशिप करने की कोशिश करिए, बात करने की कोशिश करिए, ठीक है। तो यह काफ़ी ज़रूरी है। ह्यूमरस रहिए, थोड़ा सा जोक वगैरह अपने दोस्तों के बीच में, थोड़ा सा मतलब फनी टाइप वे में थोड़ा सा एक्ट करते रहिए, माहौल को काफ़ी कूल रखिए। तो इससे भी क्या होगा कि आपका personality पे असर पड़ेगा कि yes this is the guy who makes everybody happy, who make, who can, who makes everybody laugh. आपके कारण लोगों के चेहरे पे स्माइल आती है, तो ये इससे अच्छी चीज़ और क्या हो सकती है, है ना। तो ये बहुत ज़रूरी है। तो इससे क्या होता है कि माहौल काफ़ी हद तक कूल डाउन रहता है और काफ़ी मतलब रिफ्रेश्ड रहता है। और ऐसे इंसान को सारे पसंद करते हैं जो उनको हंसने में या उनको स्माइल कराने में मदद करे, ठीक है। ये बात मैं बोल चुका हूँ, तो यह ज़रूर ध्यान रखिएगा। ओके, अब अगर मान लो कि अगर आप सीरियस काफ़ी रहते हो, हमेशा आप मेरे साथ ये हो गया वो हो गया, nobody will take your pain, ठीक है, हंसते हैं लोग आप पे, तो इसलिए हमेशा खुश रहिए, परेशानियों में भी खुश रहिए, ठीक है। तो इन लोगों के बीच में क्या होगा कि अगर आप खुश रहेंगे तो धीरे-धीरे आपकी परेशानी भी चली जाएगी और लोगों के बीच में ये अवधारणा रहेगी कि आप काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट इंसान हैं, आपका personality डेवलप्ड है, तो लोग आपके बारे में हमेशा स-, सही सोचेंगे और आपका जो, आ, आ, प्रेजेंस है लोगों के बीच में काफ़ी बनेगा, आप पॉपुलर रहेंगे। तो personality डेवलप्ड इंसान का क्या होता है, हर जगह पॉपुलर होता है, राइट। सिर्फ इंटरव्यू की ही बात नहीं, आपके, आपका सोशल लाइफ भी है, उसके बारे में बात करेंगे, सिर्फ प्रोफेशनल लाइफ पे मत जाइए, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। बी अ गुड लिसनर। जब भी आप बात करते हैं किसी से तो एक personality डेवलप्ड इंसान हमेशा एक अच्छा लिसनर होता है। जब आप अच्छे से सुनेंगे नहीं दोस्तों तो कैसे आप एक सही जवाब दे पाएंगे। अच्छा सुनने के लिए आपकी, आपको English की नॉलेज होनी चाहिए, तो यह ज़रूरी है। तो हमेशा जो सामने वाला बोलता है, ठीक है, तो उस पर क्या करिए, उस पर हमेशा सुनिए। तो जब सुनिएगा तो लोग के मन में भी एक अच्छी अवधारणा आएगी कि हाँ यह इंसान क्या करता है, सुनता है हमारी बातों को। तो सामने वाले जब कोई बोले कोई सामने वाला तो पहले उसको सुनिए, उसके बाद जवाब दीजिए। लेट हिम और हर स्पीक फर्स्ट, उनको अपना सेंटेंस ख़त्म करने दीजिए, कभी भी बीच में रोका टोका मत करिए, ठीक है, नहीं तो फिर आप, आपके लिए वो गलत सोचेंगे कि किस चीज़ की जल्दी है, ट्रेन पकड़ना है क्या इनको, तो ध्यान रखिए। तो क्या होता है, बहुत सारे लोग होते हैं कि वो सुनने में मतलब उनका, अ, सेंस नहीं होता, सुनना नहीं है, कैसे भी करके उनको बोल देना है। तो अब आप सुनते इसलिए हैं कि उनको बस बोलना है। अरे भाई सुनो, बहुत बार क्या होता है, एक कहावत है, आ, बीच में जो बोल देता है ना, कभी-कभी जो बीच में बोलने वाले इंसान जब पूरा बात, पूरी बात ख़त्म भी नहीं होती, बीच में बोल देते हैं, तो उस बोलने वाले इंसान का सेंस कुछ और होता है या कुछ और सेंस से बोल जाते हैं, तो फिर उनको शर्मिंदगी झेलनी पड़ती है। तो ध्यान रखिए, ये आपके personality को बहुत ही डिग्रेड कर देगा। So you have to scale up और degrade it, you have to scale up, right. तो लिसनर बनिए, अच्छा सुनने की कोशिश करिए, ठीक है। बीइंग अ गुड लिसनर क्या होता है, आ, एक एकदम इंपॉर्टेंट स्टेप नहीं होगा, बट यह क्या करता है कि एक अच्छा personality, एक अच्छे personality तक पहुंचने के लिए आपको बहुत हद तक मदद करेगा ये। गेटिंग माय पॉइंट? यह ध्यान रखिएगा। ओके, सो आगे बढ़ते हैं। सो, आपका जो personality इससे काफ़ी हद तक डेवलप होता है। अब कोई भी इंसान आपसे बात कर सकता करता है तो, तो काफ़ी ध्यान से सुनिए। बहुत सारे लोगों में क्या होता है कि फ़ोन चलाने लग जाते हैं, है ना, कहीं और सोचने लग जाते हैं, तो ये गलत इंप्रेशन डालता है। सामने वाला इंसान सोचेगा कि यार मैं क्यों अपना एनर्जी वेस्ट कर रहा हूँ इसके साथ, राइट, यही सोचेगा ना। तो सोचिए, जो बोलता है, जो आपके लिए टाइम निकाल के बोल रहा है, उसकी इज्जत करिए, उसको फुल रिस्पॉन्स दीजिए। नहीं सुनना है तो साफ से बोलिए कि I have no time, I will just talk to you after some time. पर जब आप बात करने बैठते हैं दोस्तों तो ज़रूर सुनिए पूरी बात। This is much more important. Getting a point? और अटेंशन दीजिएगा तो उनके मन में यही होगा कि this is a real person. आपकी personality वहाँ पर डेवलप्ड दिखेगी, नहीं तो अंडर डेवलप्ड दिखेगी। ध्यान रखिएगा, ठीक है। और आई कांटेक्ट हमेशा रखिए, ठीक है। और आसपास के सराउंडिंग से डिस्ट्रैक्ट मत होइए और ब्लिंक करते रहिए आईज, ठीक है, जिससे कि कम से कम लगातार देखेंगे तो एक ये भी बैड इंपैक्ट होता है। ब्लिंक करते हुए आईज कॉन्टैक्ट, आई कॉन्टैक्ट रखेंगे, राइट, या ध्यान रखिए। आगे बढ़ते हैं। इसमें, इससे क्या मदद मिलती है आपको? इससे आपको यह मदद मिलेगा कि आप उनसे प्रॉपर डील कर पाएंगे और, और उसको काफ़ी बेटर वे में आप उनको हैंडल कर पाएंगे, जिससे कि अब मतलब जो भी, जिस, जो भी काम आपका होगा वो तरीके से और प्रॉपर वे में होगा कंप्लीट। चाहे आप इंटरव्यू के लिए जाइए, चाहे किसी इंसान से बात करिए, किसी से भी, तो यह इंस्ट्रक्शन जरूर फॉलो करिए, यह बहुत हद तक हेल्प करेगा आपको प्यारे दोस्त, राइट। अब आते हैं eighth topic, read more often and develop new interest. देखिए, आप जितना पढ़ेंगे, अ, अ, वॉरेन बफेट का नाम सुना होगा। वॉरेन बफेट जो है वह पूरे वर्ल्ड के सबसे बड़े इन्वेस्टर हैं। शेयर मार्केट में पैसा उनका सबसे ज़्यादा लगता है। उ-, उनके शेयर्स एप्पल में हैं, उनके शेयर्स कोका कोला में हैं, बड़े-बड़े ब्रांड्स में हैं दोस्तों, ठीक है। तो मैं एक बात बताता हूँ, वो कहते हैं कि you can not travel the world, right, you can not travel the world sitting at, at your home और in your country, but yes if you read the book you travel the world. अगर आप किताब पढ़ते हैं तो आप पूरी दुनिया को देखते हैं, तो उससे बहुत सारे नए आइडियाज़ मिलते हैं आपको। अभी मैं सोचूं कि टिकटॉक देख के आपको मिल जाएगा आइडिया, ठीक है। तो इससे काफ़ी, अ, इंटरेस्ट भी आपका डेवलप होगा, आपके नॉलेज भी काफ़ी बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, तो किताब पढ़ने से कल्टिवेटेड रहेंगे। जिस तरीके से आपके पौधे में पानी डालने से पौधा, अ, उपजता है, ब्लूम करता है, उसी तरीके से आप भी काफ़ी ब्लूम अप करेंगे, आप भी काफ़ी ग्रो करेंगे, कल्टिवेटेड हो जाएंगे, ये ध्यान रखिएगा। तो रीड बुक, और इससे काफ़ी आपका काफ़ी इंटरेस्ट बढ़ेगा।
और हो सकता है कि किसी, अम, आप जब किसी से को बोलेंगे, बोलेंगे, किसी से बात करेंगे, किताब पढ़ने से नए नए वर्ड्स आपको मिलेंगे, तो आप सामने वाले से जब बात करेंगे तो आपका जो टोन होगा मोनोटोनस नहीं होगा, मतलब डल नहीं होगा। प्रोनाउंसिएशन सीखते हैं आप वहाँ से, वहाँ से नए वर्ड्स सीखते हैं, तो ये बहुत हद तक आपको हेल्प करता है। तो make sure that you are talking to people, okay. जब आप नए लोगों से मिलते हैं, ठीक है, तो क्या होता है, तो आप मिलते हैं उनसे, अपना नॉलेज शेयर करते हैं और कन्वर्सेशन में जनरली उनको शामिल करते हैं। जब आपके पास नॉलेज ही नहीं होगा तो कैसे उनको कन्वर्सेशन में शामिल करेंगे? आप कन-, कन्वर्स करते हैं तो क्या होता है, आप उनके साथ फ्रेंडली होते हैं, फ्रेंडली होता है, होते हैं आप, तो उनसे भी कुछ नॉलेज गेन करते हैं, अपना नॉलेज भी कुछ उनको देते हैं, राइट। और एक तरीके से क्या होता है कि interaction का जो वे होता है उससे आपके personality को भी चार चाँद लग-, लगाता है, क्योंकि वो इंसान आपके बारे में सोचने लग जाता है कि yes this person is very much intelligent and knowledgeable. ध्यान रखिए, रीड बुक करना कितना ज़रूरी है, ध्यान रखिएगा। मीट न्यू पीपल, वेल ये तो सबको पसंद है, नए लोगों से मिलिए, नए लोगों से मिलेगा, नए लोगों, अ, से मिलेगा तो उससे क्या होगा, एक, एक हेल्दी स्टेप होता है। इससे भी क्या होगा कि आप एक्सपोज करेंगे नए ज-, नए लोगों को, नए विचारधारा को, नए आइडियाज़ को, राइट। तो नए लोगों से ज़रूर मिलिए और इससे आप नए नए और नई चीज़ सीखने में आपको बहुत हद तक मदद मिलेगी। इससे आप ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिलता है, ओके, कल्चर जानने के बारे में, लाइफ स्टाइल जानने के बारे में, अ, और इससे, अ, बहुत हद तक आप सिग्निफिकेंटली पॉजिटिव वे में जाएँगे। जब नई नई चीज़ें आप सीखेंगे, नई नई चीज़ें आप जानेंगे, तो आपका confidence बूस्टअप होगा और आपका personality बहुत बहुत हद तक डेवलप होगा। तो नए लोगों से मिलिए, मेक फ्रेंड्स, राइट। बट ज़्यादा, अ, महिला मित्र और पुरुष मित्र के सेंस में ज़्यादा नहीं बनाना, ठीक है, <laughs> ये ध्यान रखिएगा। So take it in positive way. Last but not the least and most important, have an opinion. अपना विचारधारा जरूर रखिए, एक ओपिनियन जरूर होना चाहिए आपके पास। कुछ भी आप कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड आपके पास कुछ ना कुछ टॉपिक होना चाहिए, मतलब कुछ अपना, अपने बात, आप अपनी बात आप लोगों के सामने कह सकते हैं। जैसे इंटरव्यू में जा रहे हैं, कोई सेशन दिया गया, तो आप अपना ओपिनियन रख सकते हैं, दिस इज़ गुड और bad, how can we improve this. तो ये सारी चीज़ें होती हैं। चलिए इसको थोड़ा समझ लेते हैं क्या होता है दोस्तों। ये कह रहा है, Uh, having an opinion and being able to confidently put it forward does not just help making your conversations interesting. मतलब अपना ओपिनियन रखते हैं लोगों के सामने तो आपका जो कन्वर्सेशन है लोगों के साथ वो काफ़ी हद तक हेल्दी हो जाता है। हेल्दी हो जाता है मतलब बातें ज़्यादा बढ़ेंगी, ज़्यादा ज़्यादा बढ़ेंगी तो फिर से ये आपका personality डेवलप पर्सन ही ऐसा कर सकता है, एक किताब पढ़ने वाला इंसान ही ऐसा कर सकता है, ठीक है। Nothing but it also makes you look more influential. जब आप ओपिनियन रखते हैं तो इन्फ्लुएंस, आप इन्फ्लुएंशियल दिखेंगे, मतलब आपका इन्फ्लुएंस लोगों पे, आपका इम्पैक्ट लोगों पे ज़्यादा अच्छा पड़ेगा, ठीक है। तो ओपिनियन अपना ज़रूर रखिए एंड, uh, लोग आपके बारे में सोचेंगे कि यह इंसान जो है काफ़ी नॉलेजेबल है, इन्फॉर्म्ड है, राइट। आप कभी शर्माइए मत अपने ओपिनियन को लोगों के सामने रखने से। अपना ओपिनियन रखेंगे तो लोग आपके बारे में पॉजिटिव सोचेंगे, ना कि निगेटिव। ध्यान रखिएगा। तो यह बहुत इंपॉर्टेंट है प्यारे दोस्त। तो अपना ओपिनियन हमेशा लोगों के सामने रखिए किसी भी सिचुएशन के बारे में। जैसे कि इंटरव्यू देने जा रहे हैं किसी कंपनी के बारे में, अभी किसी कंपनी में जा रहे हैं, या जैसे कि एनडीए का इंटरव्यू कुछ देने, देने जा रहा है, आ, कोई यूपीएससी का इंटरव्यू देने जा रहा है, तो उसके बारे, बारे में इंफॉर्मेशन मतलब भर के, भर के अपने दिमाग में रख लीजिए, जैसे कि कोई भी ओपिनियन देने में, बोलने में, बात करने में आपको परेशानी ना आए। गेटिंग माय पॉइंट? सो उसके बारे में नॉलेज बहुत ज़रूरी है। तो यह आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके पास उस बारे में नॉलेज हो, ठीक है। अब आता है एक और लास्ट है आपका, bring positivity in your outlook. Outlook, your thoughts and your actions both need to be positive order to have an attractive personality. आपकी थिंकिंग काफ़ी पॉजिटिव होनी चाहिए, राइट। आप जो काम करते हैं वो पॉजिटिव होना चाहिए, जिससे कि आपके personality में हमेशा मतलब एक पॉजिटिव वाइब रहे, तभी लोग आपके बारे में सोचेंगे। तो ये क्या होता है कि एक इम्पैक्टफुल आउटलुक है। तो ये पॉजिटिविटी हमेशा लाइफ में रही है, चाहे सिचुएशन हार्ड हो, कमज़ोर हो, बुरा हो, न्यूट्रल रहने की कोशिश करिए, मुस्कुराते रहिए। लाइफ में उतार चढ़ाव एक, एक आना जाना एक, एक नॉर्मल है। जिस तरीके से सड़क पे हिच हाइक होता रहता है, गड्ढे आते रहते हैं, उस तरीके से लाइफ है, ये, ये नॉर्मल है दोस्तों। तो पॉजिटिव रहिए, आउटलुक अपना पॉजिटिव रखिए, ठीक है। जिस तरीके से हम सोचते हैं वैसा ही इम्पैक्ट हमारे सामने वाला जो इंसान होता है वो पड़ता है। जैसा हम सोचेंगे हमारा काम भी वैसा ही होगा। तो मेक श्योर कि आप पॉजिटिव सोचें, तो सारा काम भी पॉजिटिव होगा, सामने वाले इंसान पे प्रॉपर इम्पैक्ट पड़ेगा। आई होप यह क्लियर हुआ आप, आपके लिए। अब, अब ये एक चीज़ और ध्यान दीजिए, if one, uh, prospers positive thoughts inside his mind then that also gives him a confidence. अब क्या होता है, जो इंसान अपने दिमाग में पॉजिटिविटी रखता है तो क्या होता है कि उसके लिए वह काफ़ी ऊपर जाता है, उसका confidence बूस्टअप होता है और उसका जो personality है वो इन्हेंस होता है, काफ़ी बढ़ जाता है, ठीक है। तो confidence बूस्टअप करने के लिए पॉजिटिव रहिए। निगेटिव इंसान कभी भी कॉन्फिडेंट नहीं दिखेगा आपको, I am telling you, right. तो अपने आउटलुक को पॉजिटिव बनाइए मेरे दोस्त। Positive, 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 positivity is much more needed in this, uh, present scenario, क्योंकि हर जगह निगेटिविटी दिखती है आजकल, ठीक है। देखो, अम, ये मैंने बता चुका हूँ मैं आपको कि, अ, लाइफ में सर्कमस्टांसेस, अ, हाई लोज होते रहेंगे, लेकिन आपने झुकना नहीं है, आपने हमेशा पॉजिटिव सोचना है। आप ज़रूर ज़रूर मतलब अच्छे सिचुएशन में आ जाएंगे अगर आप पॉजिटिव हमेशा सोचते हैं तो। This is my thinking and I know what I think is always positive, right? So that's all for, um, today. अच्छा, एक चीज़, um, no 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 no, know yourself. अभी 12 पॉइंट्स करने थे, I am sorry. अपने आप को जानिए। Obviously before you get to developing something you need to know all about it first. अब जिसको भी डेवलप करने जाते हैं, जैसे कि आप अब जैसे बाइक ही चलाने जाते हैं, बाइक खरीदते हैं तो उसके बारे में नॉलेज तो रखते हैं ना, कार नहीं खरीद के लाते हैं तो फुल नॉलेज लेते हैं ना। तो अभी हमें अपने आप को डेवलप करना है भाई। जब हमें अपने आप को डेवलप करना है तो हमें अपने आप को जानना पड़ेगा। And how will you get to know yourself? चिंतन करिए, इंट्रोस्पेक्ट करिए कि कहाँ कमियाँ हैं, कहाँ खामियाँ हैं, कैसे हम इंप्रूव कर सकते हैं अपने आप को, ठीक है। तो जिस तरीके से किसी चीज़ को जानने के लिए फुल नॉलेज की ज़रूरत होती है, उस तरीके से अपने आप को जानने के लिए, अपने personality को डेवलप करने के लिए आपको खुद को जानना पड़ेगा। एंड, uh, आगे बढ़ते हैं। सो, um, अच्छा, एक इंसान जिसको डेवलप करना है अपने आप को, उसने क्या करना होगा? सबसे पहले क्या करना पड़ेगा कि अपने आप के अंदर झांकना पड़ेगा, जो कि मैं बता चुका हूँ। एनालाइज करना पड़ेगा अपनी कमियाँ को, अपने स्ट्रेंथ को, अपने वीकनेसेस को, अपनी ज़रूरतों को, क्या काम करे जो उनसे उसको हम इम्प्रूव कर सकें। तो इस पे ज़रूर काम करिए। जब आप अपने प्रॉब्लम्स को, अ, फाइंड कर लेते हैं और उसको रेक्टिफाई कर लेते हैं तो आपका personality develop करने में फिर कोई, कोई, कोई रोक नहीं पाएगा आपको। This is much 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 needed. So find your mistakes, find your problems, find your strength, find your weaknesses and rectify those. और कभी भी अपने प्रॉब्लम, अपनी गलतियों को एक्सेप्ट करने से मत डरिए। अगर आप ऐसा करते हैं, अगर आप नहीं करते एक्सेप्ट, तो आप वहाँ से सीख नहीं पाएँगे, आप वहाँ से बढ़ नहीं पाएँगे, आपकी ग्रोथ वहीं पर रुक जाएगी। तो अपने प्रॉब्लम को समझिए, उसको एक्सेप्ट करिए और उसको तुरंत, तुरंत आप उसको रेक्टिफाई करके ख़त्म करिए और वहाँ से आपका personality कंप्लीटली डेवलप हो जाएगा। दोस्तों, आई होप ये सारे टिप्स आपके काम आए, आपने कुछ यहाँ से सीखा। मिलते हैं अगले इंपॉर्टेंट वीडियो में, तब तक के लिए इन सारे पॉइंट्स को, ये वीडियो को एक बार दोबारा रिवाइंड करके देखिए। कोई डाउट हो, कोई सजेशन चाहिए तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। I believe आपका personality, personality develop होना आज से शुरू हो गया है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye, take care. Like subscribe जरूर करिएगा। See you.